Hello friends, welcome to Madhav Dresses. आज की वीडियो में देखिएगा फ्रेंड्स, मैंने ये यहाँ पर एक लेस ली है। इस लेस से बहुत ही सुंदर बूटी बना करके आपको ड्रेस बनाना सिखाऊँगी। तो अभी जैसे देखिए करवा चौथ आ रही है, दिवाली आ रही है, किसी भी ओकेशन के लिए आप इस ड्रेस को बना सकते हैं। अभी नवरात्रि का भी देखिए एक ही दिन बचा है, तो आप किसी भी ओकेशन के लिए इस ड्रेस को अपने लड्डू गोपाल के लिए तैयार कर सकते हैं। बहुत ही सुंदर ये ड्रेस बनने वाली है, तो वीडियो को आप एंड तक देखिएगा, बीच में स्किप मत करिएगा। अब देखिए इसकी मैंने बड़े साइज में भी वीडियो लास्ट ईयर अपलोड की थी, उस वीडियो को आपने बहुत ही प्यार दिया था, तो आज की वीडियो को भी ऐसे ही अपना प्यार दीजिएगा और मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने एक डायामीटर कट कर लिया है बुकरम पेस्टिंग का। अब इसको देखिए मैंने कट किया है ये साढ़े सात इंच का। आज जो मेजरमेंट बताऊंगी आपको दो नंबर, तीन नंबर और चार नंबर कान्हा जी के लिए बताऊंगी। तो दो नंबर के लिए आप देखिए यहाँ पर छः इंच का डायामीटर कट करें और यहाँ पे देखिए तीन नंबर के लिए सात इंच का डायामीटर कट करिए। और मैंने देखिए यहाँ पर ये साढ़े सात इंच का किया है, तो ये तीन नंबर चार नंबर दोनों को आ जाएगी। बाकी आप चार नंबर के लिए आठ इंच का डायामीटर कट कर लें, आठ से साढ़े आठ इंच। बाकी मेजरमेंट सेम यही रहेगा, पूरा प्रोसेस यही रहेगा ड्रेस को बनाने का। अब इसके बाद हमें लेना है एक कॉटन का कपड़ा। देखिए इस तरह से मैंने ये ले लिया है अस्तर का कपड़ा। इसके ऊपर मैं रख दूंगी इस बेस को, और चाहे तो आप देखिए शाइनिंग वाली साइड से आयरन कर सकते हैं, अदरवाइज आप इसके चारों तरफ सिलाई भी लगा सकते हैं। अब सिलाई लगा करके एक्स्ट्रा कपड़े को मैंने देखिए हटा दिया है। इसके बाद लेना है मुझे अस्तर का थोड़ा सा बड़ा कपड़ा। इस साइज से थोड़ा सा बड़ा कट करेंगे देखिए इस तरह से, और फिर इसको रख देंगे इसके ऊपर और फिर इसके चारों तरफ हम किनारी पर सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगाने के बाद देखिए मैंने यहाँ पर एक दो दो सिलाई लगाई है। इसके बाद हमें कमर कट करनी है, तो इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे दो बार। एक बार देखिए मैंने कर लिया है और फिर दूसरी बार भी हम ऐसे फोल्ड कर देंगे और कमर का मार्क लगाएंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं इसमें लगाऊंगी पौना इंच से एक पॉइंट कम। तीन नंबर के लिए हम हाफ इंच का लगाते हैं, दो और तीन नंबर के लिए हाफ इंच का लगाते हैं और चार नंबर के लिए पौना इंच। तो मैं इनके बीच का ले लूंगी दोनों का। देखिए हाफ इंच से एक पॉइंट एक्स्ट्रा लूंगी और पौना इंच से एक पॉइंट कम लूंगी और यहाँ पे देखिए ऐसे मार्क लगा दूंगी। और मार्क लगाने के बाद फिर इनको मिला करके गोलाई करेंगे, गोलाई से कट करेंगे और फिर एक साइड से इधर से भी हम इसको कट कर देंगे। अब कट करने के बाद देखिए हमने यहाँ पर कमर के चारों तरफ ये सिलाई लगा दी है और सिलाई लगाने के बाद अब हम इसमें नेट की पट्टी से प्लेट्स बनाएंगे। तो यहाँ से इसको मेजर करेंगे। देखिए इसकी जो चौड़ाई है ये सवा तीन इंच है, तो मैं नेट की पट्टी कट करूंगी सवा तीन इंच चौड़ी और यहाँ पर देखिए मैं इस तरह से गहरी गहरी प्लेट्स बना लूंगी। देखिए प्लेट्स कैसे बनाते हैं मैं आपको बता देती हूँ। जैसे देखिए हमें एक पट्टी लेनी है और पट्टी को लेकर के इस तरह से प्लेट बनाएंगे गहरी गहरी, एक दूसरी के ऊपर चढ़ा करके हमें प्लेट बनानी है। जितनी गहरी बनाएंगे फिनिशिंग उतनी ज़्यादा अच्छी आएगी। इस तरह से प्लेट बना करके सिलाई कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको कर लिया है पहले से ही। अब सारी प्लेट्स को हम यहाँ पर रखेंगे कमर पर और ऐसे करके इसको सिल देंगे।
अब सारी प्लेट्स को हम सेट करेंगे तो यहाँ से देखिए ऐसे इन प्लेट को मिलाते जाएँगे और नीचे जो बेस दिखाई दे रहा है, बेस के ऊपर सिलाई लगाते हुए चले जाएँगे चारों तरफ़। इसके बाद जो एक्स्ट्रा नेट बाहर की साइड निकलेगी इसको कट करके निकाल देंगे। फिर हमें लेना है एक टिश्यू रिबन और टिश्यू रिबन को लेकर के फोल्ड करना है और जब हम इस नेट को कट कर देंगे उसके बाद हमें इस टिश्यू रिबन को यहाँ पर रखना है, आधा नीचे आधा ऊपर और इस तरह से सिलाई लगा देनी है। तो जो दोनों ओपन साइड है वहाँ पर इस तरह से ही हमें टिश्यू रिबन से लॉक करना है। अब हम इसमें नेफा लगाएँगे तो नेफा लगाने के लिए देखिए मैंने तीन इंच चौड़ी एक सीधी पट्टी कट कर ली है और इस पट्टी को डबल करके इसके ऊपर सिलाई लगा ली। अब यहाँ से हम इसको फोल्ड करके ऐसे देखिए उल्टी साइड से रखना शुरू करेंगे। तो जो ये ओपन साइड है, यहाँ से हम इसको रखेंगे और ऐसे रखते हुए पूरी कमर पर इसको सिल देंगे। अब इस पट्टी को कर लेंगे हम सीधी साइड, ऐसे इधर की साइड निकाल लेंगे और इसके अंदर लगानी है हमें डोरी। तो यहाँ पे देखिए डोरी को अंदर रख के उसके बाद ये जो पट्टी हमने लगाई है इसको फोल्ड करेंगे। पहले एक बार करेंगे थोड़ा सा फोल्ड और फिर देखिए डोरी ऐसे रखेंगे और दोबारा से फोल्ड कर देंगे। और ऐसे ही दो बार फोल्ड करते हुए जाएँगे डोरी को अंदर करते हुए और नेफे पर सिलाई लगा देंगे। अब नेफा बनाने के बाद हम लेस से बूटी बनाएँगे। तो देखिए इसको रख देते हैं साइड में और फिर मैं लूँगी यहाँ पर देखिए ये लेस। मैंने इस तरह की लेस ली है, आपके पास कोई भी हो आप ले सकते हैं। अब इस लेस की जो चौड़ाई है देखिए ये आपको बता दूँ तो ये है दो इंच चौड़ी। इसमें से हमें एक पीस कट करना है तो जो हम कट करेंगे वो यहाँ से देखिए ढाई इंच का पीस कट करेंगे। अब मैंने देखे यहाँ पर ये ढाई इंच लंबाई में पीस कट कर लिया है, दो इंच इसकी चौड़ाई है और ढाई इंच इसकी लंबाई है। हमें इसको फोल्ड करना है तो देखिए यहाँ से हम इसको ऐसे पकड़ेंगे और देखिए इस तरह से मोड़ देंगे। मोड़ने के बाद फिर दोबारा से इसको देखिए यहाँ से ऐसे फोल्ड कर लेंगे। तो इस तरह से देखिए बूटी की शेप में आ जाएगा। अब पीछे से देखिए आप या तो इसको देखिए ऐसे करके चिपका सकते हैं या आप इस पे निडल से भी इसको सिल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर देखिए ऐसे ग्लू लगा करके इसको पेस्ट कर दूँगी तो ये हमारी इस तरह से देखिए बूटी बन जाएगी। देखिए इस तरह की हमें बूटियाँ तैयार करनी है तो मैं यहाँ पर लगभग पाँच छः बूटियाँ तैयार करके रख लूँगी। अब यहाँ पर देखिए मैंने ये पाँच बूटियाँ बना ली हैं और उसके बाद हमें लेना है अपना बेस जो कि हमने बना करके रखा हुआ है। तो इसमें हमें बूटियों को लगाना है तो देखिए मैं यहाँ से ऐसे लगाना शुरू करूँगी। इधर से देखिए ऐसे लगाएँगे, थोड़ी थोड़ा सा गैप देंगे बीच में और यहाँ पर मैं पाँचों बूटियों को इस तरह से पेस्ट कर दूँगी। देखिएगा, थोड़ा सा गैप दे दें, अदरवाइज आप थोड़ा सा मिलाकर भी लगा सकते हैं तो फिर आप यहाँ पर ज़्यादा बूटी बनाइएगा। फिर लेनी है हमें देखिए कुछ इस, एक ऐसी लेस और इस लेस में से ये गोल पैच कट करके निकालूँगी मैं। फिर देखिए हमें ये वाली लेस लेनी है और इस लेस को लगाऊँगी मैं दोनों साइड में यहाँ से यहाँ तक। ये देखिए ऐसे करके लगाते हुए चले जाएँगे और यहाँ से फिर इस लेस को कट कर देंगे और इस लेस के नीचे मैं यहाँ पे देखिए एक एक पोलन को ऐसे पेस्ट करूँगी। लेस के नीचे यहाँ पर रखते जाएँगे और इनको चिपका देंगे। तो चलिए इनको लगा लेते हैं।
अब लेस और सब चीज़ को लगाने के बाद देखिए मैंने ये बूटियाँ कट कर ली हैं और इनको मैं यहाँ पर देखिए थोड़ी थोड़ी दूरी पर ऐसे पेस्ट कर दूँगी। तो यहाँ पर देखिए स्पेस कम है तो सिर्फ़ यहाँ पर तीन चार बूटियाँ ही आएँगी। और इनको लगाने के बाद फिर हम लगाएँगे इनके ऊपर देखिए एक एक रेड स्टोन, जिससे कि ये बूटी और भी अच्छी बन जाएगी, सुंदर थोड़ी सी हैवी लगेगी। इस तरह से यहाँ पर भी लगाऊँगी और फिर उसके बाद देखिए यहाँ पर हमारा ये स्पेस खाली है तो ये वाली जो लेस थी इसमें से देखिए मैंने एक एक पीस को कट कर लिया है और हर एक स्पेस में यहाँ पे देखिए ऐसे मैं एक एक पीस को लगा दूँगी। तो इस तरह से ये हमारी ड्रेस बन जाएगी। चलिए इनको लगा लेते हैं, फिर उसके बाद आपको चोली बनाना बताती हूँ कि कैसे बनाएँगे। अब हमारी ये ड्रेस बन करके कंप्लीट है। इसके बाद देखिए चोली बनाते हैं तो चोली के लिए यहाँ पर लूँगी मैं ये पट्टी एक इस तरह से और पट्टी का मेज़रमेंट होगा देखिए, लंबाई होगी 11 इंच और इसकी चौड़ाई है यहाँ पर देखिए साढ़े तीन इंच। इस पट्टी को देखिए मैंने थोड़ा सा लंबा लिया है क्योंकि मैं नैपी वाली चोली बना रही हूँ तो आप इसको थोड़ा सा छोटा भी बना सकते हैं। अब इस पट्टी को यहाँ से फोल्ड करेंगे और यहाँ से फोल्ड करेंगे और देखिए इधर से फोल्ड करेंगे। और आधा से पौना इंच की पट्टी हम यहाँ पर तैयार करेंगे क्योंकि तीन नंबर काना की मैं देखिए ये बना रही हूँ तो उनकी चोली ज़्यादा चौड़ी हम नहीं बनाते हैं। इसके ऊपर देखिए ऐसे करके हम यहाँ सिलाई लगाएँगे और सिलाई लगा के टिश्यू रिबन से इसको लॉक कर देंगे। अब इस पट्टी को तैयार करने के बाद इसको हमें फोल्ड करना है ऐसे देखिए इस तरह से। मैं यहाँ से कट नहीं करूँगी, अगर आप विदाउट नैपी के पहना रहे हैं तो कट कर सकते हैं। मैं इसको नैपी की तरह से पहनाऊँगी तो यहाँ से मैं जुड़ा हुआ इसको रखूँगी। अब इसके ऊपर यहाँ पर सिलाई लगाएँगे और नीचे टिश्यू रिबन से इसको लॉक करेंगे। इस तरह से देखिए चोली बन करके तैयार हो गई है और अब देखिए ये है फ्रेंड्स हमारी ड्रेस। अब इसकी पगड़ी की वीडियो मैं नेक्स्ट वाली अपलोड करूँगी तो उसमें आप पगड़ी भी देखिएगा और वहीं पर आपको कान्हा जी को ये ड्रेस पहना करके दिखाऊँगी कि किस तरह का लुक इस ड्रेस का आया है। तो देखिएगा फ्रेंड्स, हमने अपने हाथों से ही बूटी बनाई है, सिर्फ़ लेस से बूटी बना करके हमने बहुत ही सुंदर ड्रेस को तैयार कर लिया है। शायद आपको भी पसंद आई होगी। अगर आपको ये ड्रेस अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली में। अब मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया लेकर, तब तक के लिए राधे राधे।